नमस्कार, मैं हूँ ऋषिक। मैं अब आपको उड़ने वाला ऑटो की कहानी सुनाता हूँ। अर्जुन के नाम से एक ऑटो था। उसने दिल्ली में लाजपत नगर में बहुत सारे लोगों को अलग अलग जगहों से ले जाकर उनकी मंजिलों के पास पहुंचाता था। अर्जुन का मालिक था शिरीष जी। शिरीष जी बहुत बूढ़े थे, पर फिर भी उन्होंने बहुत मेहनत करते थे। अर्जुन को अच्छे से देखभाल करते थे। अर्जुन को दिल्ली की खूबसूरत जगहें देखकर बड़ा आनंद मिलता था। जीवन में सब कुछ ठीक ठाक था और इससे ज़्यादा कुछ नहीं चाहता था। वह चलता रहता, फटफट टूका टूका टुक। लेकिन कहीं न कहीं अर्जुन के मन में एक इच्छा दबी हुई थी। वह उड़ना चाहता था। अर्जुन सोचता था कि कैनोपी पर हेलीकॉप्टर जैसे पंख हो और शिरीष जी की अंगोछे हवा में लहराए और वे बहुत रोमांचित होंगे। लेकिन वह जानता था कि आसमान में ऐसे करना बस एक सपना था। उसकी इच्छा कभी पूर्ण नहीं होंगी। एक गर्मी के दिन एक बड़ी उम्र की औरत शिरीष जी के पीछे बैठी। अचानक से जादू की तरह वे सब सड़क से ऊपर जा रहे थे। अर्जुन हैरान हो रहा था। उसे नीचे जवाहरलाल नेहरू मैदान, इंडिया गेट, हुमायूं का मकबरा, यमुना नदी और अक्षरधाम का भव्य मंदिर दिखाई दिए। सड़कें बड़े जाल जैसी थी। उसे देखकर सबको खुशी हुई, लेकिन कुछ समय के बाद थक गए थे। सबको लगा कि उनके असली जीवन में ही मनोरंजन आता है। सबको लगा कि दिल्ली की घबराहट से ही उसे प्यार था, उसे पसंद था। धीरे धीरे अर्जुन नीचे आया। शिरीष जी के साथ वह फिर से काम में जुट गया। उनके पुराने जाने पहचाने याद आ रहे थे। बूढ़ी औरत की ज़मीन पर पहुँचा और औरत उतरकर शिरीष जी को किराया दिया। हर सफ़र एक नया सफ़र, कभी न खत्म होने वाले एक लंबे सफ़र का निराला हिस्सा। ऑटो ऑटो, ये आवाज़ें अर्जुन को बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी।
इस पुस्तक से मेरी पठन कौशल अच्छा हुआ और मैं बहुत सारे नए शब्द सीखे। अब मैं Hindi में और भी कहानियाँ पढ़ सकता हूँ और समझ सकता हूँ। धन्यवाद।